नमस्ते, प्रणाम। मैं meenaxi jain स्वागत करती हूँ आपका चैनल meenaxi jain पर। ये वीडियो है state formation in india series का पार्ट थ्री। इससे पहले के दो पार्ट्स में हमने भारत की आज़ादी के बाद से स्टेप बाय स्टेप भारत में सोलहवें राज्य नागालैंड के गठन तक की जानकारी देखी। और इस वीडियो में हम देखेंगे एक नवंबर 1966 को वर्तमान पंजाब और हरियाणा के गठन और उन्नीस सौ उनसत्तर में मद्रास स्टेट का नामकरण तमिलनाडु होने तक की जानकारी। और ये सारी जानकारी हम भारत के बदलते मैप की तस्वीर के साथ देखते चलेंगे। और उन्नीस तक नागालैंड राज्य के गठन के बाद भारत में 16 राज्य और 9 केंद्र शासित प्रदेश थे और वो 16 राज्य थे जम्मू कश्मीर, पंजाब, उत्तर प्रदेश, बिहार, पश्चिम बंगाल, असम, नागालैंड, उड़ीसा, मध्य प्रदेश, राजस्थान, गुजरात, महाराष्ट्र, मैसूर स्टेट, आंध्र प्रदेश, मद्रास स्टेट और केरल। और नौ केंद्र शासित प्रदेश जो बने थे वो हिमाचल प्रदेश, दिल्ली, मणिपुर, त्रिपुरा, दादरा और नगर हवेली, गोवा, दमन और दीव, पांडिचेरी, लक्कादीव, मिनिकॉय और अमिनी दीव आइलैंड्स और अंडमान और निकोबार द्वीप समूह। अब इससे आगे तो सेकंड पार्ट में हमने भारत के सोलहवें राज्य नागालैंड के गठन तक की जानकारी देखी। इसके बाद भारत का सत्तरवां राज्य पंजाब से बनेगा तो भारत की आज़ादी के पहले का पंजाब प्रांत, पंजाब प्रोविंस ये इस तरह का था। इसमें ये जितना भी येलो रीजन दिख रहा है ये सब रियासतें प्रिंसली states थी और इस पंजाब प्रोविंस की राजधानी थी लाहौर। और 17 अगस्त 1947 को प्रकाशित रेडक्लिफ लाइन के आधार पर पंजाब ईस्ट पंजाब और वेस्ट पंजाब में बट गया। ईस्ट पंजाब भारत का हिस्सा रहा, वहीं वेस्ट पंजाब वेस्ट पाकिस्तान में गया। अब लाहौर जो ब्रिटिश पंजाब प्रोविंस की राजधानी थी पश्चिम पाकिस्तान का हिस्सा बन गया। तो पूर्वी पंजाब जो भारत का हिस्सा था उसकी टेम्परेरी कैपिटल शिमला को बनाया गया। तो भारत की आज़ादी के बाद पूर्वी पंजाब जो भारत का हिस्सा था उसकी टेम्परेरी कैपिटल शिमला को बनाया गया, टेम्परेरी कैपिटल शिमला को बनाया गया। और इस ईस्ट पंजाब की सीमा के भीतर और उसके आसपास के क्षेत्रों की आठ रियासतों का भारत में विलीनीकरण और एकीकरण कर 15 जुलाई 1948 को पेप्सू राज्य का गठन किया गया। पेप्सू यानी पटियाला और पूर्वी पंजाब राज्य संघ या Patiala and East Punjab states union. ये मैप पर आप पटियाला और पूर्वी पंजाब राज्य संघ देख पा रहे हैं। और ये आठ रियासतें थी पटियाला, जींद, कपूरथला, नाभा, फरीदकोट, मलेरकोटला, कलसिया और नालागढ़।
इस पेप्सू प्रांत पर एक क्वेश्चन kbc 11 में भी पूछा गया था। ये था 1948 से 1956 तक अस्तित्व में रहे एक प्रांत पेप्सू की राजधानी क्या थी, जो पूर्वी पंजाब की आठ रियासतों और कुछ आसपास के क्षेत्रों से बना राज्य था। तो पेप्सू यानी Patiala and East Punjab states union की कैपिटल थी पटियाला। पेप्सू की कैपिटल थी पटियाला। और इसके पहले प्रधानमंत्री या मुख्यमंत्री थे ज्ञान सिंह रारेवाला। और इस प्रांत पेप्सू के प्रथम राज प्रमुख थे महाराजा ऑफ पटियाला महाराजा यादविंदर सिंह। ये महाराजा यादविंदर सिंह भारतीय क्रिकेट टीम के खिलाड़ी भी रहे और ये कैप्टन अमरिंदर सिंह के पिताजी हैं। कैप्टन अमरिंदर सिंह जो बाद में पंजाब राज्य के मुख्यमंत्री भी रहे। ये ईस्ट पंजाब के भीतर और आसपास की आठ रियासतों को मिलाकर पेप्सू प्रांत बना। तो उत्तर की तरफ 15 अप्रैल 1948 में हिमाचल प्रदेश अस्तित्व में आया। हिमाचल प्रदेश नाम से चीफ कमिश्नर प्रोविंस मुख्य आयुक्त प्रांत बनाया गया। गणतंत्र भारत बनने के बाद पंजाब राज्य और उसके आसपास का मैप देखेंगे तो वो कुछ इस तरह का था। ये स्काई ब्लू कलर में पूरा पंजाब, पिंक कलर वाला पार्ट पेप्सू स्टेट का था, तो वहीं ये उत्तर में दोनों ही तरफ हिमाचल प्रदेश और छोटा सा लाइट ग्रीन पार्ट बिलासपुर प्रांत था। और जैसा हमने state formation of india के पार्ट वन में जाना भी था कि भारत की आज़ादी के बाद भाषाई राज्यों की मांग होने लगी थी भारत में, तो उनमें से एक राज्य ये पंजाब भी था, जहां शिरोमणि अकाली दल के मास्टर तारा सिंह के नेतृत्व में सिखों के लिए पंजाबी सूबे की मांग की गई। एक सूबा यानी राज्य। मास्टर तारा सिंह ने ये पंजाबी सूबे की मांग अपने समाचार पत्र अजीत से की थी। उन्नीस सौ उनपचास में तत्कालीन पंजाब प्रांत के मुख्यमंत्री भीमसेन सच्चर ने इस समस्या को सुलझाने एक फॉर्मूला पेश किया, जिसे Sachar Formula भी जाना गया। वैसे स्वतंत्रता के बाद पंजाब प्रांत के पहले मुख्यमंत्री या प्रधानमंत्री थे गोपीचंद भार्गव, जिसे हमने सेकंड पार्ट में जाना भी था। तो इस Sachar फॉर्मूले में पंजाब को द्विभाषी क्षेत्रों में विभाजित किया गया, पंजाबी और हिंदी भाषी क्षेत्र। तो इसके अनुसार पंजाबी क्षेत्र में सरकारी भाषा पंजाबी व हिंदी भाषी क्षेत्र में हिंदी होगी और दोनों ही क्षेत्रों में मैट्रिक चरण तक की शिक्षा का मीडियम उनकी क्षेत्र की प्राथमिक भाषा लागू की, यानी पंजाबी क्षेत्र में पंजाबी भाषा में शिक्षा का माध्यम और हिंदी भाषी क्षेत्र में मैट्रिक तक की शिक्षा का माध्यम हिंदी। दोनों ही क्षेत्रों में दूसरी भाषा को द्वितीय भाषा के रूप में अनिवार्य किया गया। ये फॉर्मूला 1 अक्टूबर उन्नीस सौ उनपचास को लागू किया, पर ये फॉर्मूला भी ज़्यादा समय तक नहीं चल पाया। जैसा हमने पहले भी जाना कि पूरे भारत में आज़ादी के बाद भाषाई राज्यों की मांग जारी थी, पर मद्रास में आंध्र की मांग सबसे ज़्यादा उग्र थी। तो उन्नीस सौ तिरपन में आंध्र के गठन के बाद पूरे भारत में भाषाई राज्यों के निर्माण की समीक्षा के लिए दिसंबर उन्नीस सौ तिरपन को फजल अली आयोग का गठन किया गया और उन्नीस सौ तिरपन में पंजाब राज्य की राजधानी शिमला से नवनिर्मित शहर चंडीगढ़ स्थानांतरित कर दी गई। उन्नीस सौ सैंतालीस में पार्टीशन के बाद पंजाब प्रांत की टेम्परेरी कैपिटल शिमला बनाई गई थी। अब पंजाब राज्य की राजधानी नवनिर्मित शहर चंडीगढ़ में स्थानांतरित कर दी गई। Chandigarh the city of beauty. उन्नीस सौ चौपन में बिलासपुर प्रांत हिमाचल प्रदेश में मर्ज कर दिया गया। उन्नीस सौ तिरपन में जो फजल अली आयोग का गठन हुआ था, एसआरसी यानी स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन कमीशन का, इस आयोग ने उन्नीस सौ चौपन में अपना काम शुरू किया। अकाली दल ने पंजाबी सूबे का ज्ञापन आयोग को सौंपा, जिसे आयोग ने नहीं मानने का फैसला किया। 1955 में एसआरसी यानी स्टेट रिऑर्गेनाइजेशन कमीशन की रिपोर्ट में भी पेप्सू को पंजाब प्रांत में मर्ज करने की सिफारिश की, पर अलग पंजाबी राज्य की मांग नहीं मानी गई। तब आंदोलन और तेज हो गए। 1955 में शिरोमणि अकाली दल ने Punjabi Suba Slogan Agitation चलाया गया। पंजाबी सूबा नारा आंदोलन शुरू किया। पूरे प्रांत में बड़ी संख्या में प्रदर्शनकारी समर्थक अमृतसर के दरबार साहिब में एकत्रित हुए। मास्टर तारा सिंह व उनके समर्थकों को गिरफ्तार किया गया। मास्टर तारा सिंह की गिरफ्तारी के बाद भी आंदोलन चलता रहा, समर्थक गिरफ्तार होते रहे। 4 जुलाई 1955 को स्वर्ण मंदिर पर पुलिस बल द्वारा छापा मारकर संपूर्ण समूह को हिरासत में ले लिया गया, जिससे 200 से अधिक प्रदर्शनकारी भी मारे गए। सरकार की मंशा के विपरीत आंदोलन ने और गति पकड़ ली। 1956 में इस समस्या को सुलझाने तत्कालीन पंजाब के मुख्यमंत्री प्रताप सिंह कैरों ने एक फार्मूला लाया, क्षेत्रीय formula, regional formula. Regional formula के अनुसार द्विभाषी राज्य को दो भाषाई इकाई में बांटा गया, पंजाबी और हिंदी। इन इकाइयों में अपनी समिति होगी। पंजाबी क्षेत्र के लिए पंजाबी क्षेत्रीय समिति और हिंदी भाषी क्षेत्र में Hindi regional committee under Punjab legislative assembly. याद रखिए, Sachar Formula भीमसेन सच्चर द्वारा लाया गया और क्षेत्रीय फार्मूला या Regional Formula तब के पंजाब के मुख्यमंत्री प्रताप सिंह कैरों द्वारा लाया गया। उधर फजल अली आयोग की सिफारिशों के आधार पर 1956 स्टेट रिऑर्गेनाइजेशन एक्ट 1956 राज्य पुनर्गठन अधिनियम पारित किया गया, जिसके तहत पेप्सू को पंजाब प्रांत में मर्ज कर दिया गया। और ये Regional Formula भी ज़्यादा नहीं चल सका। इस क्षेत्रीय फार्मूला का विरोध हिंदी भाषी समर्थकों ने भी किया। हिंदी रक्षा समिति के तहत इसे रद्द करने का अभियान चलाया आर्य समाज ने। इस क्षेत्रीय फार्मूला को Sachar Formula से भी बदतर माना, यानी इसके बाद हिंदी भाषी क्षेत्र में भी अलग राज्य की मांग को लेकर आंदोलन शुरू हो गया, हिंदी आंदोलन। 1960 में पंजाबी सूबा मोर्चा के लिए नए सिरे से प्रयास प्रारंभ करने की घोषणा की गई, जिसके तहत पंजाबी सूबा की मांग को लेकर दिल्ली तक मार्च किया जाना था। मास्टर तारा सिंह को फिर गिरफ्तार कर लिया गया। तारा सिंह जेल में रहते आंदोलन की कमान संत फतेह सिंह के निर्देशन में आगे बढ़ी। संत फतेह सिंह ने 18 दिसंबर 1960 को आमरण अनशन फास्ट अनटू डेथ शुरू किया। भारत सरकार के कई प्रमुख नेताओं ने उनको उपवास तोड़ने के लिए मनाने की कोशिश की। सरकार ने जनवरी 1961 में मास्टर तारा सिंह को भी जेल से रिहा कर दिया। नेहरू जी ने भी अपना रुख नरम करते हुए अपने भाषणों में स्वीकार किया कि पंजाब की प्रमुख भाषा पंजाबी है और इसे बढ़ावा दिया जाना चाहिए। सरकार के नरम रुख को देखकर तब मास्टर जी ने, यानी मास्टर तारा सिंह जी ने संत फतेह सिंह जी से कहा कि अब आप उपवास बंद कर दें। सरकार ने इस मुद्दे पर अपना रुख सॉफ्टन कर दिया है। इसके बाद भी कोई परिणाम नहीं निकलने के बाद 1961 के स्वतंत्रता दिवस, यानी 15 अगस्त 1961 से मास्टर तारा सिंह जी ने आमरण अनशन शुरू किया। पूरे 48 दिन बाद इस मुद्दे पर ठोस आश्वासन के बिना मास्टर जी का अनशन खत्म किया गया। उनके उपवास खत्म करने के बाद सिखों में उनका विरोध होता है। यहाँ तक कि उन्हें कड़ी सजा भी दी जाती है, जैसे संगम के जूते साफ करना और लंगर के बर्तन धोने जैसे, और उन्हें राजनीति से दूर कर दिया जाता है। और अब इसके आगे संत फतेह सिंह के नेतृत्व में आंदोलन आगे बढ़ा। आंदोलन के दौरान उन्नीस सौ बासठ में भारत चीन युद्ध हो जाता है। उन्नीस सौ चौसठ में नेहरू जी की मृत्यु हो जाती है। 1965 में एक बार फिर संत फतेह सिंह 16 अगस्त को आमरण अनशन की घोषणा करते हैं। 1965 में भारत पाक युद्ध के चलते संत फतेह सिंह से अनशन स्थगित करने का अनुरोध किया। तब प्रधानमंत्री शास्त्री जी, लाल बहादुर शास्त्री जी बन चुके थे। 1965 में युद्ध के बाद तब के लोकसभा अध्यक्ष स्पीकर हुकुम सिंह के तहत पार्लियामेंट्री कमेटी बनाई गई। जनवरी 1966 में फिर देश के प्रधानमंत्री लाल बहादुर शास्त्री का ताशकंद में रहस्यमय निधन हो जाता है। इस संसदीय समिति ने अपनी रिपोर्ट मार्च 1966 में सौंपी, जिसमें पंजाबी राज्य को भाषाई आधार पर पुनर्गठित करने के पक्ष में अपना फैसला दिया। अप्रैल 1966 को एक बाउंड्री कमीशन का गठन किया गया, जस्टिस जेसी शाह की अध्यक्षता में। इसीलिए इसे शाह सीमा आयोग, Shah Bohndary Commission कहा जाता है, जिसके दो और सदस्य थे, एम एम फिलिप और एस दत्तू, जिसका काम था हरियाणा और पंजाब की सीमा का निर्धारण करना। शाह सीमा आयोग की सिफारिशों के आधार पर संसद में पंजाब रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट 1966, 1966 पंजाब पुनर्गठन अधिनियम पारित किया गया और 1 नवंबर 1966 को हिंदी भाषी क्षेत्र को हरियाणा, पंजाबी क्षेत्र को पंजाब व कुछ पहाड़ी बोले जाने वाले क्षेत्र को केंद्र शासित प्रदेश हिमाचल प्रदेश में शामिल कर दिया गया और चंडीगढ़ पर हरियाणा और पंजाब दोनों ने अधिकार जताया और बाउंड्री कमीशन में भी मतभेद था इसको लेकर, तो चंडीगढ़ को एक केंद्र शासित प्रदेश बना दिया गया, जो दोनों ही राज्य पंजाब और हरियाणा की जॉइंट साझा राजधानी बनाएगी, जो आज भी दोनों ही राज्यों की जॉइंट कैपिटल ही है। इस तरह 1 नवंबर 1966 को हरियाणा भारत का सत्तरवां राज्य बना। ये पूरी जानकारी देखकर हम कह सकते हैं कि हरियाणा राज्य का गठन ज्यादा पंजाबी राज्य की मांग करने से हुई, न कि हिंदी भाषियों के हरियाणा राज्य की मांग से।
अब 1966 में पंजाब से अलग भारत के सत्तरवें राज्य हरियाणा के गठन के समय भारत की प्रधानमंत्री श्रीमती इंदिरा गांधी, भारत की राष्ट्रपति डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन, गृह मंत्री गुलजारी लाल नंदा और तब के पंजाब के मुख्यमंत्री कौन थे? तो कोई नहीं, क्योंकि पंजाब में तब राष्ट्रपति शासन लागू और 1966 में वर्तमान पंजाब और हरियाणा के गठन के बाद पंजाब के पहले मुख्यमंत्री गुरमुख सिंह मुसाफिर, ज्ञानी गुरमुख सिंह मुसाफिर। और हरियाणा के पहले मुख्यमंत्री बने 1966 में भगवत दयाल शर्मा, बी डी शर्मा। वैसे ये हरियाणा भारत के उन तीन राज्यों में से एक है जिनका राजकीय वृक्ष स्टेट ट्री पीपल का वृक्ष है। वर्तमान में भारत के तीन राज्य हरियाणा, बिहार और ओडिशा का स्टेट ट्री पीपल है। वैसे ये जानकारी मैंने शॉर्ट वीडियो के ट्वेल्थ क्वेश्चन में भी बताई थी, अभी सिर्फ रिवाइज हो जाए इसलिए बता दी। अब भारत में 1 नवंबर 1966 तक 17 राज्यों का गठन हो गया और 1 नवंबर 1966 तक भारत में केंद्र शासित प्रदेश की संख्या 9 से बढ़कर 10 हो गई। वीडियो की शुरुआत में जो 9 केंद्र शासित प्रदेश बताए थे मैंने, उसमें एक और केंद्र शासित प्रदेश ऐड हो गया चंडीगढ़। और पहले के 9 केंद्र शासित प्रदेश में से एक यूटी हिमाचल प्रदेश का क्षेत्रफल 1 नवंबर 1966 को पहले से थोड़ा अधिक हो गया, यानी हिमाचल प्रदेश अब थोड़ा और विशाल हो गया। इस तरह भारत में 1 नवंबर 1966 तक चंडीगढ़ को मिलाकर 10 केंद्र शासित प्रदेश बन गए। इसके बाद भारत का 18वां राज्य ये जो यूनियन टेरिटरी है हिमाचल प्रदेश, यही बनेगा। लेकिन उससे पहले उन्नीस सौ उनसत्तर में भारत के एक दक्षिणी राज्य मद्रास का नाम बदलकर तमिलनाडु कर दिया गया। भारत की स्वतंत्रता के बाद मद्रास का बदलता मैप ये इस तरह था। भारत की आज़ादी के बाद मद्रास प्रेसिडेंसी मद्रास प्रांत बना और ये है आज़ादी के बाद के मद्रास प्रांत का मैप, जो पूर्व में बंगाल की खाड़ी के तट तक फैला है तो कुछ हिस्सा पश्चिम में अरब सागर के तट तक भी फैला है। और अरब सागर में स्थित लक्कादीव, मिनिकॉय और अमीन दीवी आइलैंड्स, जो आज का केंद्र शासित प्रदेश लक्षद्वीप है, वो भी तब मद्रास प्रांत के मलाबार डिस्ट्रिक्ट का ही पार्ट था। यानी आज का लक्षद्वीप जो तब लक्कादीव, मिनिकॉय और अमीन दीवी था, वो भी मद्रास प्रांत का हिस्सा था। और उन्नीस सौ तिरपन में मद्रास राज्य से निकलकर आंध्र राज्य के गठन के बाद का मद्रास राज्य ये है। और 1956 राज्य पुनर्गठन स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन के बाद मद्रास राज्य की बाउंड्री ये थी। और उन्नीस सौ उनसत्तर में ये बाउंड्री तो सेम ही है, सिर्फ नाम बदल दिया गया तमिलनाडु।
और जब मद्रास राज्य का नाम बदला गया तब राज्य के मुख्यमंत्री कौन थे, यानी किस मुख्यमंत्री के कार्यकाल में मद्रास राज्य का नाम बदलकर तमिलनाडु किया गया? तो मुख्यमंत्री सी एन अन्नादुरई, कांजीवरम नटराजन अन्नादुरई के कार्यकाल में मद्रास राज्य का नाम बदलकर तमिलनाडु किया गया। तमिलनाडु नामकरण मुख्यमंत्री सी एन अन्नादुरई के कार्यकाल में। वीडियो में दी जानकारी के आधार पर पूछे गए इन प्रश्नों के उत्तर कमेंट में दे दें। इस वीडियो में यहीं तक जानकारी। इसके बाद के पार्ट में हम देखेंगे स्वतंत्र भारत के अठारहवें राज्य हिमाचल प्रदेश के गठन की जानकारी। वीडियो में दी जानकारी अगर पसंद आए तो लाइक करें और लाइक करने के साथ शेयर अवश्य करें और वीडियो पर अपने विचार कमेंट में लिखें। और इसी तरह की एजुकेशनल वीडियोस और kbc से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन के लिए चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर साथ में जो बेल आइकन है उसे प्रेस कर ऑल नोटिफिकेशन भी ऑन कर दे ताकि हर नए वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक तुरंत पहुंच जाए। Thank you very much to watch the video and may God bless you all with great success.